हेलो फ्रेंज वेलकम टू माइन नेयो ब्लॉग आई आज आपको दिखाते हैं अब और पीट अद्बुद भगवान का आश्रम आज मैं आपको आश्रम गुमाते हैं यह आश्रम पड़ाओ पे पड़ता है राजगार पूल के नीचे और आज हम अद्बुद भगवान का दर सासन भी लगी रहती है और तो काफी प्योड़ पौध है और बहुत अच्छा वाता वर्रण है यहां पे बहुत बहुत अच्छा लगता है अभी हम जास्ते में और अभी इनके हम गेट के पास चलते हैं यह रहा अद्बुद भगवान का में गेट यहां से हम अंदर इंट कि यह रहा अद्बुद भगवान का अश्रम जो अभी अश्रम के अंदर आ चुके हैं काफी प्योड पौध हैं और अंदर जाने के बाद आप देख सकते हैं कितना बड़ा है इनका अश्रम यहां से हम लोग अंदर गूमते हैं यह रहा का होनाहार आश्रम में ही रहता है जो देख रेक करता है और यहां से हम इंट्री लेते हैं यह राम में में फ्रंट यहां से है यहां से हम अद्बुत भगवान का दर्शन के लिए जाएंगे लेकिन यहां पे एक चीज बहुत ही अच्छा लग रहा है कि यहां पेड़ पौधा फूल पती बहुत जाद है बहु बहुत अच्छा लग रहा है यहां पे संकर भगवान है और एक माता है जो अपने बच्चे को गोद में लेके बैठी है यह द्रिश से बहुत सुन्दर लग रहा है सामने से देखने में बहुत प्यारा लग रहा है यह आश्रम के अंदर में ही बनाया हुआ है यह राप अच्छानर लगवान अछी हाली हर्याली आश्रम में है बहुत प्यारा लग रहा है अच्छान च्छान में इम खा excitement अच्छान में यह दि दिकलेंगी यह दिखिये यह विदिकल पहाड की तरह बनाया हुआ है और इस पहाड के अंदर अद्बुद बागवान पौत में दि चोटा सा जो दीख रहा है मंदिल इसमें उनका बस फेस दीकर रहा है वाकी उनको इस पत्थर से ढख दिया गया है और कापी संदर लग रहा है देखने में यह पाहर पाहर है अपर अध्बुत्भाग्वान काूल में in a photo आध्यान रूष्टन करते हैं में मन्दील उनका यही है माने तो और इहां से हम अपना अध्रस्शन करने के बाद यह ऊपर से देखते enhance थार यहाँ पर हम लोग कुछ राउंड भी लगाते हैं अपने हिसाप से आप को पता ही है और फिर इसके बाद निया पर इनका सिटकेट आश्रम जो है वो गेराब यहाँ पर कुछ उनका फोटो और कुछ इनका समाम धखा हुआ है और इनका यह चरन है और इनका यह फोटो है जो हम यहाँ पे आते हैं इनका पैर छूर रहे हैं और पैर छूने के बाद फिर रहां यहां से निकलते हैं